आपका पिकांचलीर से दिल सेने स्वाखते वारिस का सीजन आ गया है और हमें पकोड़े पकोड़ी चाट खाने की बहुत इच्छा होती है कोबिड भी चल रहा है क्यों ना हम घर पे ही मार्केट जैसी तेस्टी पकोड़ी बनाएं वीडियो को एंड तक जरूर देखें जिससे कि आप मार्केट जैसी पकोड़ी घर पर बना सकें इसके लिए मैंने खाली वाउल लिया है जिसमें मैं चने की डाल को डाल दूँगी इसके बाद मैं पानी डालूँगी और इसे मैं कम से कम 4-5 घंटे के लिए बिगो के रख दूँगी आप 2-3 घंटे भी बिगो सकते हैं समस्देस में इसके बाद ये देखी 4-5 घंटे के बाद ये फूल चुकी है तो मैंने इसे एक मिकसर ग्राइंडर के जार में डाल लिया है इसके बाद मैंने इसमें साबुत मैथी और जीरे को भूंच के डाल दिया है और साबुत लाल मेच को डाल दिया है इसके बाद इसकी लिट बन करके इसे ग्राइंड कर लेंगे ये देखिए हमारी डाल ग्राइंड हो चुकी है आप बिल्कुल महीन बारिक ना पीसे थोड़ा सा दरदरा रहने ते जिससे करंची लगती है इसके बाद हमने डाल को एक बाउर में डाल लिया है इसके बाद डाल ये हींग थोड़ा सा काला नमक और चाट मसाला थोड़ा सा ब्लेक पिपर हल्डी पाउडर और बहुत सारा हरा धनिया इससे क्या काफी अच्छा टेस्ट आता है आप इसमें हरी मिर्च भी डाल सकते हैं और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ये देखिए हमारी दाल अच्छे से मिक्स हो चुकी है अब इसमें मैंने एक प्याज को काटा है मीडियम साइज में और उसको इसमें डाल दिया है अच्छे से मिला लिया है इसके बाद मैंने गैस पे कढ़ाई को गरम होने के लिए रख दिया था जिसमें मैंने तेल करम किया है उसके बार हम जिस तरीके से मगोडी या पकोडी बनाते हैं सेम उसी प्रोसेस से आप देख सकते हैं हम पकोडी को तेल में डालते जाएंगे और गैस की फ्लेम अच्छी तेज कर लें उसके बाद आप जैसे पकॉडी डालें गैस को स्लो कर लें अदरवाइस जो आपकी पकोडी है वो उपर से तो जल जाएगी सिख जाएगी बट अंदर से कच्ची रह सकती है यह देखे मैंने एक एक करके एक पैच को डाल दिया है फ्राय होने के लिए उसके आद एक से डेड़ मिनिट बाद मैं इसे पलटूंगी यह देखे मैं एक से पकोडी अभी गैस की फ्लेम हमारी लो टू मीडियम है लो टू मीडियम में ही आप पकोडी को अच्छी तरह से पकाईए मार्केट में वो लोग क्या करते हैं पकोडी को एक बार तो आधा कच्चा निकाल लेते हैं लगबग 50% पकाके दैन उसके बाद उसे वो डवल फ्रा करते हैं और बीच बीच में चलाते जाते हैं तो आपकी पकोडी एक बार में ही अच्छी करारी और कुरकुरी बन जाती हैं यह देखिए हमारी पकोडी सिख चुकी है इसका कलर भी चेंज हो चुका है अब हिमसे में गैसे बाहर निकाल लोंगी और इसे तली हुई मिर्च और इमली की चटनी के साथ सर्ब करूंगे आप ग्रीन चटनी भी बना सकते हैं और कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताईएगा कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगती है और हमारी चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें और बेल आइकोन को दबाना ना तर आपको लुका आपको अपक्राइब और बार चाहर है और लाइकोन के आपकोन को दोग स्क्राइब थे और झाली के अदा क्यास कॉडता है